तो यार विलकम तो अनदर एपिसोड अफ नदी न्यूज नया वीक और नय अपडेट स्नाइडर कट से लेकर स्पाइडर मैन 3 तक और उपर से थौर लवेंट अंडर के सेट से क्रिस हमस्वरत के कई सारे फोटोज इसलिए ओबिसली कुछ मिस नहीं करना चाहते तो वीडियो देख रहे होगे तो वो ट्रेलर और टीजर आ भी चुके होगे तो हाँ इन में से कुछ अगर इंट्रेस्टिंग रहा तो मैं ब्रेकडाउन तो करूंगा ही इस मिस नहीं करना चाहते तब ही सब्सक्राइब का बटन ठोक दो चलो बढ़ते हैं फैलकन इंदी विंटर तो यह तो रिवील हो ही गया था कि ब्लेड की मूवी आने वाली है और इसमें लीड में महरशाला अली दिखेंगे और इस वीक यह कंपर्म हो गया कि इसकी राइटर स्टेसी कफर होने वाली है इससे पहले इन्होंने एच्बियो मैक्स की वाच्पन सेरीज की स्टोरी भी लेकिन इंट्रेस्टिंग रहा ये फोटो जो की जारेड लेटो के जोकर का है हाँ ये क्लियर लुक तो नहीं है बट ये जरूर बता लग रहा है कि स्विसाइड स्कौर्ड वाले जोकर से इस जोकर का लुक डिफरेंट होगा आपको क्या लगता है कॉमेंट जरूर करना व आते हैं WandaVision पे तो यहाँ एक शौकिंग अपडेट आया है कि मावले श्ट्यूरियोज ने स्पोईलर देने के लिए एक वाइस एक्टर को निकाल दिया है तो कुछ दिन पहले यह स्पोईलर बहुत पहले ही दे दिया था तो इसके चलते उन्हें अब रिप्लेस कर दिया गया अब उनकी जगा मैन्यूल की में उन्हें पीट्रो को डब किया है तो हाँ भाई मार्वल वाले स्पोईलर को बहुत जादा सीरियस लेते हैं अच्छा हुआ मैंने लीक को लेकर कुछ नहीं बताया था नहीं तो आज मेरा चैनल भी नहीं होता वैसे कैट डेनिस जो की डार्सी का रोल प्ले करती हैं उन्होंने ये बोला कि वांडा विजन के बाद भी वो एमस्यू में दिखेंगी बट उन्होंने ये भी बोला कि Thor Love and Tender में उनका एपिरेंस हो गए या नहीं ये नहीं पता इसको लेकर अभी तक उनका कोई डिसकेशन स्टूडियो के साथ नहीं हुआ है नेक्स्ट आते हैं एटरनल्स के एक छोटे से अपडेट पे तो सल्मा है जोकि आजैक का रोल प्ले करने वाली है उन्होंने रिवील किया कि सिर्फ उनका ही करेक्टर है जोकि सिलेश्टियल से कम्यूनिकेट कर सकता है सबसे पहली बार हमने सिलेश्टियल को Guardians of the Galaxy में देखा था एंड इसके बारे में बहुत सारे मुवीज में जिक्र भी हुआ है अब आते हैं War Machine पे तो एक्टर Don Shiddle जो की War Machine का रोल प्ले करते हैं उन्होंने रिवील किया है कि वो Falcon and the Winter Soldier में भी दिखने वाले हैं The Armor Wars के एक Disney Plus सीरीज भी आने वाली है जिसके बारे में मैंने पहले भी बताया है उसको लेकर भी ये रिवील हुआ कि इसमें War Machine के करेक्टर को बहुत ज़ादा एक्स्प्लोर किया जाएगा साथी War Machine के Armor के साथ इनोवेशन भी इसमें दिखेगा डॉन शीडल ने ये भी बोला कि उस शो में सबसे आदे इंपॉर्टेंट फैक्टर टोनी स्टाक का दिथी है और उसी के राउंड पूरा शो रिवाल्व करेगा वैसे Disney Plus से ये याद आया कि इस वीक ये भी कन्फर्म हो गया है कि Black Panther का एक स्पिन ओफ शो Disney Plus पे रिलीज किया जाएगा जो कि Wakanda को एक्स्टोर करेगा और इसे भी Ryan Kugler ही डिरेक्ट करने वाले हैं अब आते हैं Spider-Man के cancellation पे तो spectacular Spider-Man का एक animated show जिसे की season 2 के बाद ही cancel कर दिया गया था बट फैंस ने अब इसके लिए demand करना start किया है कि इस show की season 3 को renew किया जाए इसके लिए petition भी sign होने लगे है और उपर से Twitter पे कल ये पूरा दिन trending में भी था अब Spider-Man की बात होई रही है तो आते हैं Spider-Man 3 पे तो सबसे पहले तो एक rumor आई है कि Willem Defoe अभी Spider-Man की shooting कर रहे है बहुत दिनों से ये rumor था कि वो इस movie में फिर से दिखने वाले है as Green Goblin बट अभी भी कोई official confirmation नहीं है बस उड़ते उड़ते daily rumors आ रहे है वैसे rumor की बात होई रही है तो ये भी rumor है कि Spider-Man 3 में Peter के character की तीनों versions दिखेंगे और यही बात जब Tom Holland से पूछा गया तो उन्होंने clearly बोल दिया कि इसके बारे में उनको कुछ नहीं पता उन्होंने ये भी बोला कि if Marvel Studios का ऐसा कोई plan भी है तो उन्हें अभी तक नहीं बताय गया है अब ये obvious सी बात भी है कि Tom Holland को इतनी सारी details नहीं बताय जाएंगे हर बार उन्होंने ही spoiler दिया है ऐसा लगता है कि Marvel ने Tom Holland को Spider-Man के लिए नहीं spoiler man के लिए चूज किया है वैसे Tom Holland ने अपना ये photo इंस्टा पे शेयर किया था जिसमें Harry Holland भी है और पिछले वीग भी Harry Holland के Tom के साथ shooting करने के photos आये थे तो हाँ ये देखना interesting होगा कि उनके भाई इस movie में क्या role play कर रहे है या फिर उनका बस एक cameo है या फिर वो यंग Peter का role play करने वाले है let's see क्या होता है आपको क्या लगता है comment ज़रूर करना और सबसे last आते हैं Thor Love and Thunder के सेट पे तो हाँ इस movie के सेट से कुछ awesome photos आये है सबसे पहले तो सेट पे एक बकरी दिखी है हमें मजाक नहीं कर रहा सच में बकरी दिखी है अगर आपको कॉमिक्स में पता होगा तो हाँ कॉमिक्स में भी Thor के पास दो mystical goat थे tooth grinder and tooth nasher तो हाँ हो सकता है कि movie में भी इनका appearance हो दिन सेट पे क्रैगलिन भी दिखाया है अपने याका arrow के साथ फिर nebula भी and good news की Chris Hemsworth भी दिखे हैं Chris Pratt के साथ and clearly यहाँ Chris Hemsworth पहले से भी ज़्यादा muscular हो चुके हैं तो यह थी इस week के updates hope so कि आप पूरी दर से updated हो गया होगे अगर हाँ तो वीडियो लाइक करना share करना and obviously subscribe करना WandaVision के episode 5 का breakdown देखने के लिए उपर वाली वीडियो देखें and कुछ random देखने के लिए नीचे वाली मैं जल्दी और ने वीडियो लेकर आऊंगा till then be desi, be nerd